नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Annual Bonus Calculation के बारे में। जब आप लोग दिवाली के टाइम में Annual Bonus कैलकुलेट करते हैं तो आपकी कैलकुलेशन किस तरीके से होनी चाहिए, Annual Bonus की शीट आप कैसे रेडी करेंगे, यही सारी चीज़ आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। और गाइस, Bonus Calculation से रिलेटेड मैं एक और वीडियो पहले बना चुका हूं जिसमें मैंने Bonus Calculation के स्टेप्स के बारे में बताया था आप लोगों को, और एक ओवरव्यू कर लेते हैं कि क्या-क्या होता है Bonus Calculation का step. So guys, Bonus Calculation का जो सबसे पहला स्टेप है उसमें आप लोग चेक करेंगे एम्प्लॉय की एलिजिबिलिटी। अगर एम्प्लॉय की बेसिक एंड डीए 21,000 से कम या 21,000 के बराबर है तो उस केस में एम्प्लॉय बोनस के लिए एलिजिबल होगा और उसकी Bonus Calculation होगी। अगर उसकी बेसिक एंड डीए 21,000 से ज़्यादा है तो एलिजिबल नहीं होगा और उसकी Bonus Calculation नहीं होगी। और अगर एम्प्लॉय बोनस के लिए एलिजिबल है तो हम आगे बढ़ेंगे स्टेप 2 पे। स्टेप 2 में हम लोग maximum wage ceiling find out करते हैं। मैक्सिमम वेज सीलिंग एक ऐसा सीलिंग है, अपर लिमिट है कि उस अमाउंट से ज़्यादा पे बोनस कैलकुलेट हो ही नहीं सकता। तो उसको फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास यहाँ दो चीज़ों के बीच में कंपेयर करना होता है, rupees seven thousand and minimum wage of the state for the scheduled employment, यानी कि सात हज़ार रुपये और मिनिमम वेज जो भी स्टेट का है उन दोनों में से जो भी बड़ा अमाउंट होगा उस अमाउंट को हम लोग मान लेंगे एज अ अपर सीलिंग। एक बार जब अपर सीलिंग हम लोगों ने फाइंड आउट कर लिया तो उसके बाद हम लोग थर्ड स्टेप में मूव करेंगे Bonus Wage फाइंड आउट करने के लिए। अगर बेसिक एंड डीए एम्प्लॉय का मैक्सिमम वेज सीलिंग से ज़्यादा है तो उस केस में उसको हम लिमिट कर देंगे मैक्सिमम वेज सीलिंग पे, और अगर basic and DA maximum wage ceiling से कम है तो उस केस में उसका हम जो भी एक्चुअल बेसिक एंड डीए है वही रखेंगे as a bonus wage. Bonus wage वो अमाउंट होगा, वो सैलरी होगी एम्प्लॉय की जिसपे बोनस का रेट अप्लाई करके बोनस कैलकुलेट किया जाएगा। और हमने जब Bonus Wage फाइंड आउट कर लिया उसके बाद हम स्टेप 4 में सीधा उस पर रेट ऑफ बोनस अप्लाई कर देंगे और हमारा बोनस अमाउंट निकल के आ जाएगा। और ये गाइज हमें ये स्टेप्स जो हैं ये हर एक महीने के लिए रिपीट करनी है, राइट। तो ये हैं 4 स्टेप्स जिसके हिसाब से हम लोग बोनस कैलकुलेट करते हैं। तो आइए अब बढ़ते हैं Annual Bonus Calculation की तरफ। तो गाइज आप लोगों को समझाने के लिए मैंने एक Annual Bonus Calculation शीट यहाँ पे बना रखी है और इसमें क्या-क्या डेटा मेरे पास में है। तो सबसे पहले मैंने एम्प्लॉय का बेसिक डिटेल यहाँ पे रखा हुआ है, जैसे कि employ code, name, date of joining of the employee. Then उसके बाद हमारे पास ये एक हर एक महीने के लिए आपको इतना डेटा रेडी करके रखना है। For every month you should have at least this much data. जैसे कि स्टेट, कौन से स्टेट में एम्प्लॉय पोस्टेड है उस मंथ में, एम्प्लॉय की एम्प्लॉयमेंट कैटेगरी क्या है, minimum wage of the state क्या है, फिक्स बेसिक एंड डीए क्या है एम्प्लॉय की। देन उसके बाद हम लोग जो है स्टेप्स अप्लाई करेंगे Bonus Calculation का। अब आप लोग कहेंगे कि हर एक महीने के लिए हम लोग यहाँ पे ये कैलकुलेशन क्यों कर रहे हैं, हर एक महीने के लिए डेटा हमें क्यों डालने की ज़रूरत है। हम लोग चाहें तो सिर्फ एक में ही ये सारा का सारा कैलकुलेशन करके उसको मल्टीप्लाई बाय 12 कर देंगे और हमारे पास Annual Bonus आ जाएगा। बट गाइज यहीं पे हम लोग सबसे बड़ी मिस्टेक करते हैं। उसका रीज़न ये है क्योंकि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हो सकता है कि किसी एक महीने में एम्प्लॉय का स्टेट ऑफ वर्क चेंज हो जाए, एम्प्लॉय कहीं और पोस्टेड हो जाए तो उस केस में हमें अगेन उस स्टेट के हिसाब से मिनिमम वेज के हिसाब से कैलकुलेशन करनी होगी। हो सकता है कि एम्प्लॉय की प्रमोशन हो जाए या कुछ हो जाए तो उसकी कैटेगरी चेंज हो जाए, अनस्किल्ड से वो स्किल्ड हो जाए या हाईली स्किल्ड हो जाए। और अगर एम्प्लॉय का स्टेट चेंज हुआ तो एम्प्लॉय की मिनिमम वेज भी बदल जाएगी, राइट। एंड then उस हिसाब से हो सकता है एम्प्लॉय का बेसिक एंड डीए भी बदल जाए, कभी उसको इंक्रीमेंट मिल जाए तो उसका बेसिक एंड डीए भी बढ़ सकता है। एंड सबसे बड़ा रीज़न ये है कि हम जब भी बोनस कैलकुलेट करते हैं तो वो करते हैं हम लोग पेड बेसिक एंड डीए पे, ना कि फिक्स बेसिक एंड डीए पे। हर महीने में क्या बेसिक एंड डीए एम्प्लॉय ने अर्न किया है उसी पे हम लोग बोनस कैलकुलेट करते हैं। तो इसी वजह से हमारे पास हर एक महीने की अलग कैलकुलेशन होनी चाहिए बोनस के लिए। और क्योंकि हमें यहाँ पे मिनिमम वेज की भी ज़रूरत पड़ने वाली है तो इसलिए मैंने हर एक महीने में हर एक स्टेट के लिए जिस जिन स्टेट का एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिया हुआ उनका मिनिमम वेज मैंने यहाँ पे लेके रख लिया है। तब समझते हैं कि हम लोग एक्चुअली कैलकुलेट करते कैसे हैं। तो यहाँ पे बेसिक डिटेल्स है हमारे पास, स्टेट ले लिया मैंने, एम्प्लॉयमेंट कैटेगरी ले ली है, मिनिमम वेज ले लिया है और एम्प्लॉय की फिक्स बेसिक एंड डीए ले ली है कि इतना तो फिक्स उनका बेसिक एंड डीए है। एंड then उसके बाद हम लोग यहाँ पे स्टेप्स अप्लाई कर रहे हैं। स्टेप वन एज यूजुअल हम लोग एलिजिबिलिटी फाइंड करेंगे। जिस जिस एम्प्लॉय का बेसिक एंड डीए इक्कीस हज़ार से कम होगा या बराबर होगा तो वो एलिजिबल होंगे। अगर किसी का बेसिक एंड डीए इक्कीस हज़ार से ज़्यादा है तो वो नॉट एलिजिबल होंगे और उनके लिए बोनस की कैलकुलेशन नहीं होगी, राइट। तो यहाँ पे स्टेप वन में हम लोगों ने क्या किया, एलिजिबिलिटी फाइंड आउट करी एम्प्लॉय की। देन स्टेप टू में हम लोग फाइंड आउट क्या कर रहे हैं, maximum wage ceiling. Maximum wage ceiling एक अपर लिमिट डिसाइड करेंगे कि उससे ऊपर पे बोनस की कैलकुलेशन नहीं होगी, यानी कि उससे ऊपर पे बेसिक एंड डीए हम लोग नहीं लेंगे एम्प्लॉय का। और मैक्सिमम वेज सीलिंग हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, वो फाइंड आउट करेंगे हम लोग रुपीज सेवन थाउजेंड और minimum wage of the state, इन दोनों में से जो भी बड़ा अमाउंट होगा उसको हम ले लेंगे as a upper ceiling, as a maximum wage ceiling, right. और यही रीजन है कि हम लोगों ने यहाँ पे मिनिमम वेज भी रखा हुआ है हर एक स्टेट का, जिन जिन स्टेट में हमारे एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, क्योंकि हमें जो अपर सीलिंग डिसाइड करना होता है वो करना होता है minimum wage of the state and seven thousand rupees में से जो भी बड़ा अमाउंट हो। देन उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम लोग जो है paid basic and DA employee का यहाँ पे लिख लेंगे। पेड आप लोगों के एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे डमी वर्किंग डेज ले लिया है और उस डमी वर्किंग डेज के हिसाब से एम्प्लॉयज़ का paid basic and DA calculate कर लिया है। और आप लोग ये पेड बेसिक एंड डीए कहाँ से लेंगे, आप लोग लेंगे एम्प्लॉय के हर महीने की सैलरी शीट से, राइट। जब आप Annual Bonus कैलकुलेट करेंगे तो ऑब्वियसली आप लोगों ने उनको मंथली सैलरी पे किया है, तो उसी सैलरी शीट में से हर एक महीने की सैलरी शीट में से आपको बेसिक एंड डीए का अमाउंट उठा लेना है। आप लुकअप वगैरह लगा के आराम से यहाँ पे मूव कर सकते हैं। और स्टेप थ्री में हम लोगों को फाइंड आउट करना है Bonus Wage. Bonus Wage वो अमाउंट जिसपे हम लोग रेट ऑफ बोनस अप्लाई करेंगे और बोनस कैलकुलेट करेंगे। और Bonus Wage हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं, Bonus Wage हम लोग फाइंड आउट करते हैं कि अगर एम्प्लॉय की paid basic and DA maximum wage ceiling से ज़्यादा है तो उस केस में वो मैक्सिमम वेज सीलिंग पे लिमिट हो जाएगा और अगर basic and DA maximum wage ceiling से कम है तो जो भी एक्चुअल बेसिक एंड डीए होगा उसी पे Bonus कैलकुलेट होगा। तो जैसे कि एग्जांपल हम लोग इस डमी एम्प्लॉय वन का ले लेते हैं, इनकी पेड बेसिक एंड डीए है सोलह हज़ार रुपये अप्रैल मंथ के लिए और मैक्सिमम वेज सीलिंग जो है वो है पंद्रह हज़ार चार सौ बानवे रुपये, यानी कि basic and DA wage ceiling से ज़्यादा है। तो उस केस में इस वेज सीलिंग को हमें लेना होगा as bonus wage to calculate the bonus और इस Bonus Wage पे हम लोग रेट ऑफ Bonus अप्लाई कर देंगे जो भी होगा 8.33 या 20%, और आपके पास में उस महीने का इस एम्प्लॉय के लिए Bonus कैलकुलेट होके आ जाएगा। और सेम तरीके से हमें हर एक एम्प्लॉय के लिए ये अप्लाई करना है और हर एक एम्प्लॉय का आपके पास इस महीने के लिए Bonus आ जाएगा। और यही सेम तरीका आपको हर एक महीने में अप्लाई कर देना है। जैसे मैंने यहाँ पे अप्रैल के लिए किया था, देन उसके बाद हमें मई के लिए सेम यही स्टेप्स यूज़ करने हैं, जून के लिए, जुलाई के लिए, अगस्त के लिए और till March month of the financial year, March महीने तक आपको सेम स्टेप्स करके हर एक महीने के लिए सेपरेट Bonus कैलकुलेट कर लेना है। और इन दी एंड हर एक महीने में जो आपने Bonus कैलकुलेट किया है यहाँ पे फोर्थ स्टेप में, तो हर एक महीने के फोर्थ स्टेप को आप जोड़ देंगे तो आपके पास में Annual Bonus कैलकुलेट होके आ जाएगा। तो गाइज ये है तरीका Annual Bonus कैलकुलेट करने का। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों की Bonus Calculation में कोई मिस्टेक ना हो तो आपको भी इसी तरीके से Bonus कैलकुलेट करना चाहिए। I know कि इसमें जो है थोड़ा सा काम आपका लेंदी हो रहा है, आपकी शीट, Bonus की शीट आपकी काफ़ी बड़ी हो रही है, लेकिन एक्यूरेसी आपको 100% मिलेगी। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर कहीं भी कोई चेंज होता है एम्प्लॉय के लोकेशन में या उसके एम्प्लॉयमेंट कैटेगरी में या एम्प्लॉय जहाँ पे काम कर रहा है वहाँ के मिनिमम वेज अगर चेंज हो जाता है या एम्प्लॉय की सैलरी चेंज हो जाती है, तो उस केस में आपका Bonus में एरर नहीं आएगा और जो भी सही कैलकुलेशन होगी वो आपके पास कैलकुलेट होके आएगी अगर आप इस तरीके से Bonus कैलकुलेट करते हैं। तो गाइज इस वीडियो में मैंने आप लोगों को Bonus Calculation के स्टेप्स और क्या है सही तरीका उसके बारे में बताया है कि आपको Annual Bonus कैसे कैलकुलेट करना चाहिए। Bonus Calculation के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है डिटेल तरीके जिसमें जिसमें मैंने हर एक स्टेप को बहुत डिटेल में डिस्कस किया है, जिसका लिंक मैं यहाँ पे आई बटन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखें और उसको देखने के बाद आपको यहाँ पे जो ये Annual Bonus Calculation sheet है इसको बनाने में बहुत ही आसानी होगी और बहुत हेल्प मिलेगी। All right, thank you so much for watching this video guys. Have a good day. Bye bye.